ऑल राइट, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। इस वीडियो को थोड़ा ध्यान से देखना। मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे प्रेडिक्ट कर सकते हो कि इस साल का आपका गेट का पेपर का डिफिकल्टी क्या है, इन 65 क्वेश्चंस में से कितने क्वेश्चंस मैं बना सकता था। एग्जाम से बाहर आके अफसोस नहीं होना चाहिए, एग्जाम में कॉन्फिडेंट फील करना है। अगर आप ये सब करना चाहते हो, थोड़ा टाइम इन्वेस्ट करो इस वीडियो में, आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। सबसे पहले बताता हूँ एक तरीका कि आप कैसे एस्टिमेशन लगा सकते हो कि कितने टॉपिक्स जो मैंने पढ़ाई की है उसमें क्वेश्चंस आए हैं आज मेरे गेट के पेपर में। ये आईआईटी खड़गपुर के वेबसाइट पे दिया हुआ मॉक टेस्ट है जो लास्ट ईयर का ही गेट का पेपर होता है। एग्जैक्टली सेम आपका इस साल का भी गेट का पेपर होगा, तो बहुत ही ध्यान से देखो। राइट साइड पे एक क्वेश्चन पेपर का ऑप्शन होगा आपके भी पेपर में जो इस साल होने वाला है फरवरी में, और वहां पे आपको वन टू सिक्सटी फाइव जितने भी क्वेश्चंस आए हैं वो आप एक क्वेश्चन पेपर की तरह देख सकते हो। ठीक है, हमें नेक्स्ट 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 करके जा, जाने की जरूरत नहीं है। एक पीडीएफ फॉर्मेट में आप देख सकते हो, ऐसा पूरा स्क्रॉल करके, जैसे अभी मैं दिखा रहा हूं आपको, ऐसे वन टू सिक्सटी फाइव जितने भी क्वेश्चंस आए हैं आप पूरे एक बार गो थ्रू कर सकते हो तीन मिनट में या फिर दो तीन मिनट में। तो आपने पता कर लिया इस 65 क्वेश्चंस पे बहुत सारे क्वेश्चंस जो मैं टॉपिक पे पढ़ाई किया हूं उस पे आए हैं। आपने क्वेश्चन रीड नहीं किया है, सिर्फ आपने देखने की कोशिश की है कि कितनी चीज़ें मुझे लगभग सिमिलर लग रही है जो मैंने पढ़ाई की है उससे। आपने खुद को एक कॉन्फिडेंस दिया है जो आपको हेल्प करेगा थ्रू आउट तीन घंटे फोकस रहने के लिए। अगर आप अनसर्टेन दिमाग से आगे जाओगे तो हमेशा कुछ ना कुछ एरर करोगे, आपका माइंड फोकस नहीं कर पाएगा। सबसे पहले हमने जाना है कि आज मेरे लिए दिन है कि नहीं। अगर आपको लग रहा है कि आज आपका ही दिन है क्योंकि आपकी टॉपिक्स में से मैक्सिमम क्वेश्चंस पूछे गए हैं, तो अभी आपको फोकस होने की ज़रूरत है। कैसे करोगे मैक्सिमम टाइम यूटिलाइज, वो मैं आज आपको बताता हूँ। कोई भी मॉक टेस्ट या फिर कोई भी गेट का पेपर तीन स्टेजेस में सॉल्व होगा। सबसे पहला स्टेज तीन स्टेजेस में सॉल्व होगा, इसका मतलब ये नहीं कि हम क्वेश्चन डिवाइड करेंगे 65 तीन पार्ट में। पूरा क्वेश्चन पेपर स्कैन करो फर्स्ट स्टेज में। स्कैन करो मतलब क्वेश्चन रीड करो और सोचो क्या है मैं क्वेश्चन डायरेक्टली फॉर्मूला से सॉल्व कर सकता हूं, क्या ये क्वेश्चन मैंने किसी वर्कबुक में देखा हुआ है, क्या मैंने क्वेश्चन किसी टेस्ट सीरीज में देखा हुआ है। यहाँ पे मुझे ज़्यादा लेंदी कैलकुलेशन करने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ही मेरे लिए आसान डायरेक्ट क्वेश्चन है ये। बहुत ही कम से कम टाइम मुझे देना होगा, मुझे कुछ सोचने की ज़रूरत नहीं है, कैलकुलेशन भी ज़्यादा लेंदी नहीं है। तो वो डायरेक्ट क्वेश्चन आप स्टेज वन में सॉल्व करोगे। आपको सबसे पहले क्या करना होगा, ये डिसीजन लेने के लिए क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना होगा, ऐसे तैयार नहीं रहना है लिखने के लिए, ऐसे शांत होकर क्वेश्चन पढ़ना है। तीन घंटे में आपको 65 क्वेश्चंस राइट नहीं करने हैं, तीन घंटे में आपको 45 50 55 क्वेश्चंस राइट करने हैं। मैकेनिकल में थोड़े ज़्यादा करने हैं क्योंकि मैकेनिकल का पेपर थोड़ा ज़्यादा आसान भी आता है। तो समझने की कोशिश करो, सबसे पहले क्वेश्चन अगर ध्यान से पढ़ोगे तब एक अच्छा डिसीजन ले पाओगे कि मेरे लिए डायरेक्ट क्वेश्चन है या फिर मैंने वर्कबुक में कहीं देखा हुआ है। अगर आप क्वेश्चन ध्यान से पढ़ोगे ही नहीं तो ये स्टेज में डिवाइड करना कुछ काम का नहीं है। मैं सोच रहा हूं कि आप क्वेश्चन ध्यान से पढ़ोगे अभी से, तब आपका डिसीजन मेकिंग स्किल अच्छा होगा। तो आपको पता चल गया कि आपने कुछ क्वेश्चंस 10, 15 या फिर 20 क्वेश्चंस आपके स्टेज वन में सॉल्व कर दिए हैं और वो राइट हो गए क्योंकि आपने डायरेक्ट फॉर्मूला बेस्ड पहले सॉल्व किया, आपका कुछ डीमोटिवेशन नहीं है क्योंकि आपने ऐसे किसी बीच में क्वेश्चन में अटके नहीं थे। अटक, अटक, अटक गए तो भी कुछ वरी नहीं है, स्किप करके आगे जाना है। और ऐसे क्वेश्चन सॉल्व करते करते आप क्वेश्चन पढ़ते पढ़ते आपने डिसीजन लिया होगा कि इन कुछ क्वेश्चंस में मुझे थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा, ये मैं कॉन्फिडेंट हूं मैं कर सकता हूं, बस थोड़ा दिमाग लगाने की ज़रूरत है, थोड़ा ट्रिकी दिया हुआ है कुछ तो, और या फिर थोड़ा लेंदी है कैलकुलेशन, इसलिए आप उन क्वेश्चंस को मार्क फॉर रिव्यू डाल सकते हो। स्टेज वन में कैसे क्वेश्चंस थे? Direct question. स्टेज टू में क्वेश्चंस मार्क फॉर रिव्यू के लिए मैं कौन से रख रहा हूं जिन्हें मैं कॉन्फिडेंट हूं, बस थोड़ा ज्यादा टाइम देना पड़ेगा, थोड़ा थोड़ा ज्यादा टाइम देना पड़ेगा स्टेज वन के कंपैरिजन में, तो वो क्वेश्चंस आप मार्क फॉर रिव्यू डालोगे। तो जैसे आपके स्टेज वन के क्वेश्चंस one two sixty five scan करके हो गए तो सबसे पहले आपको वो मार्क फॉर रिव्यू वाले क्वेश्चंस सॉल्व करने हैं। और वो भी सॉल्व करते करते अगर आपके कुछ क्वेश्चंस नहीं बनते हैं या फिर जो एक्सपेक्टेड टाइम था उससे भी बहुत ज़्यादा टाइम ले रहा है और आपको लग रहा है कि आप लूप में फंस गए हो, तो बिंदास स्किप करके नेक्स्ट में जाना है, कोई वरी करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि 65 क्वेश्चन है हमारे पास। तो स्टेज टू के भी आपके मार्क फॉर रिव्यू के जितने भी क्वेश्चंस थे वो आपने गो थ्रू किए, उसमें से कुछ सॉल्व किए, कुछ नहीं सॉल्व कर पाए। तो स्टेज थ्री अभी आपके पास बचा है और स्टेज थ्री में अभी अपना हमें अपना हंड्रेड परसेंट देना है। यहाँ पे आप जितने क्वेश्चंस राइट सॉल्व करने की कोशिश कर सकते हो, दिमाग लगाने की कोशिश कर सकते हो, उतना ज़्यादा आपका रैंक बूस्ट होगा। आपको स्टेज वन और स्टेज टू में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। स्टेज थ्री में आप हंड्रेड परसेंट अपनी देने की कोशिश कर रहे हो, उसमें से कुछ क्वेश्चंस अगर चार पाँच छः भी अगर सॉल्व हो पा रहे हैं तो भी बहुत बड़ी बात है, क्योंकि आपने स्टेज थ्री मतलब लेंदी कैलकुलेशन है, या फिर आप लूप में फंस गए हो कहीं तो, या फिर आपको वो क्वेश्चन में बहुत ज़्यादा दिमाग लगाना है। तो स्टेज वन स्टेज टू आपको एक ऑप्टिमम रैंक तक पूछाता है, पर स्टेज थ्री आपको हेल्प करता है रैंकर बनने में। ठीक है, रैंकर तो वही बनेगा जो सब स्टेज वन स्टेज टू में ज़्यादा अच्छा डिसीजन लेगा। अगर आपको लग रहा है कि आप स्टेज थ्री में अच्छा डिसीजन लेने वाले हो, आपका डिसीजन मेकिंग स्किल कहाँ पे आता है सर? स्टेज वन में आता है, स्टेज टू में आता है। वहां पे डीमोटिवेट नहीं होना है। स्टेज थ्री में जाके बिंदास डीमोटिवेट हो सकते हो। इसलिए मैंने आपको सबसे पहले बताया था कि आपको सबसे पहले क्वेश्चन पेपर स्कैन करना है ताकि आप कॉन्फिडेंट अपने आप को फील करा सको। आपको पता हो कि ये 65 क्वेश्चंस में से बहुत सारे क्वेश्चंस मैंने टॉपिक में पढ़ाई की है, उसमें से आए हैं। स्टेज वन में डिसीजन अच्छा लो, और डिसीजन अच्छा वही इंसान लेगा जो क्वेश्चन ध्यान से पढ़ेगा, जो पहले लिखने पे कंसंट्रेशन नहीं करेगा। बिना क्वेश्चन पढ़े राइट आंसर निकाला ही नहीं जा सकता। सबसे पहले अपने दिमाग में फिट कर दो या फिर किसी दीवार पे चिपका दो, अगर मैं क्वेश्चन ध्यान से नहीं पढ़ूंगा मेरा आंसर राइट आ ही नहीं सकता। ये दीवार पे चिपका दो सबसे पहले, फॉर्मूला गए भाड़ में। तो ये एक तरीका है सर मॉक टेस्ट अटेम्प्ट करने का और डिफिकल्टी जानने का। अगर मैं इलेक्ट्रॉनिक्स ब्रांच की बात करूं, इलेक्ट्रॉनिक्स ब्रांच में जनरली पेपर डिफिकल्ट आता है। अगर आप 40-45 क्वेश्चंस भी अटेम्प्ट करके आते हो और उसमें से राइट आपको लग रहे हैं, मैक्सिमम है 45 क्वेश्चंस आपको लग रहे हैं कि आपने राइट अटेम्प्ट करके आए हैं, आप एक बहुत ही अच्छा स्कोर कर सकते हो gate exam के पेपर में। पर वही अगर मैं 2019 की बात करूं, 2019 में वैसा केस नहीं था, आपको 50-55 करने चाहिए थे। तो डिफिकल्टी पे डिपेंड होता है। डिफिकल्टी कैसे पता चलेगी? स्टेज वन में भी पता चल, पता चल सकती है स्कैन करते वक्त, या फिर क्वेश्चन पेपर देखते वक्त भी पता चल सकती है। तो स्टेज वन में आपको पता चल जाएगा डिफिकल्टी पेपर का क्या है, उसके हिसाब से रिस्पॉन्ड करो और किसी भी टॉपिक पे अटको मत, किसी भी क्वेश्चन को ज़्यादा अपने ईगो पे लो मत कि ये अच्छा ये वाला टॉपिक तो मेरा फेवरेट है, मैं तो इसे आज सॉल्व करके ही घर जाऊंगा। हो सकता है कि उस टॉपिक को जो आपको लग रहा था कि आप उसमें उस्ताद हो, पर आपका भी बाप कोई ना कोई होगा ही, राइट? हर शेर का कोई ना कोई सवा शेर होता ही है, तो उसने कुछ अच्छा क्वेश्चन फ्रेम किया होगा आपके फेवरेट टॉपिक में से, तो कोई वरी करने की ज़रूरत नहीं है। वो क्वेश्चन किसी किसी का भी सॉल्व होने नहीं वाला। जो आपका वीक है उसमें से हो सकता है आसान क्वेश्चन आए और वो सबको सब लोग सॉल्व करें, पर आप सोचो कि ये मेरा वीक टॉपिक है, मैं इसे टच नहीं करूंगा, जबकि आपसे भी बन सकता था वो। तो एग्जाम से बाहर आके रिग्रेट मत करो, एग्जाम में होते हुए अच्छा डिसीजन लो, और वही इंसान अच्छा डिसीजन लेगा जो क्वेश्चन ध्यान से पढ़ेगा। तो मैं होप कर रहा हूँ आपको चीज़ें समझ में आई होगी और आप मोटिवेटेड फील करोगे। अभी तक मैंने ये वीडियो क्यों नहीं बनाया था, क्योंकि मैं सोचता हूँ बहुत लोग के बारे में यार, को, कोई अगर फर्स्ट अटेम्प्ट में पेपर देगा, फर्स्ट अटेम्प्ट उसका है, तो उसका कैसे सिलेबस कंप्लीट होने वाला है। तो मैंने बहुत लोगों को बोला था जनवरी सेवन तक आप कोशिश कर सकते हो सिलेबस कंप्लीट करने की, तो जनवरी सेवन से एटलीस्ट मॉक टेस्ट देना स्टार्ट करो, ठीक है। वर्स्ट केस है ये, जनवरी सेवन के बाद मॉक टेस्ट देके ज़्यादा कुछ मतलब बनेगा नहीं। जितना भी आपका अभी तक सिलेबस हो जाएगा जनवरी सेवन तक, मतलब जनवरी सिक्स तक, उतने में वाइंड अप करो अपनी प्रिपरेशन और रिवीजन करके शॉर्ट नोट से मॉक टेस्ट देना स्टार्ट करो। अगर आपको कोई भी डाउट है आप मुझे Instagram पे फॉलो कर सकते हो, प्रतीक पी फ्यूचर मेरा Instagram का आईडी है, फॉलो करो, मुझे सपोर्ट करो, मैं आपको सपोर्ट करूंगा और आपके जो भी डाउट है वो सॉल्व करने की कोशिश करूंगा। तो इतना ही था इस वीडियो में, हम फिर मिलेंगे किसी वीडियो के साथ। टिल then bye. और अगर आप सीएससी बैकग्राउंड से हो या फिर अगर आप सिविल बैकग्राउंड से हो, दो वीडियोस यहाँ पे कॉर्नर पे आएंगे, तो आप दोनों वीडियोस देख सकते हो जो आप आपके ब्रांच के लिए सही हो। बाय।